कि दादी के साथ अंग संग कुछ वर्षों तक मैं सेवा में रही, तो वो ही कुछ अविस्मरणीय पल मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं 89 में मधुबन में आई थी सेवा में, डिस्पेंसरी में सेवा करने के लिए, और बाद में 91 में हॉस्पिटल प्रारंभ हुआ। तो जो भी हॉस्पिटल में सेवा करने वाले भाई बहनें थे उनमें से दो तरह का स्टाफ था। एक तो जो पूरी तरह से अपने ब्राह्मण परिवार के बीके थे और समर्पित रूप से अपनी सेवाएं देना चाहते थे, और दूसरे थे जो जिनकी जो स्पेशलिटी थी उस स्पेशलिटी के अनुसार आ, उन्हें रखा गया था, वो तो वो जैसे एक जॉब पर थे। तो मेरा बहुत संकल्प था कि मैं समर्पित रूप से सेवा करूं, लेकिन हॉस्पिटल का ट्रस्ट अलग होने के कारण वो समर्पण को अनुमति नहीं थी। यानी जो भी स्टाफ वहाँ काम कर रहा है, सेवा कर रहा है, उनको पेमेंट बेसिस पर ही रखा गया था। तो मैंने दादी जी से इस विषय में बात भी की थी, लेकिन क्योंकि अस्पताल नया नया था और उसका सिस्टम अभी सेट हो रहा था, तो फिर दादी ने जैसे अभी उसके बारे में कोई निर्णय नहीं लिया। तो 93 में इंदौर जोन की सिल्वर जुबली थी और मैं इंदौर जोन से ही मधुबन में आई थी। ओम प्रकाश भाई जी जो इंदौर जोन के इंचार्ज थे, उन्होंने ही मुझे दादी जी को और निर्वैर भाई जी को सुपुर्द किया था। तो उस सिल्वर जुबली के समय दादी जी के साथ काफ़ी मधुबन निवासी, है ना, एक पूरी बस जैसे सिल्वर जुबली के समारोह के लिए गई थी। तो मेरा भी दादी जी के साथ जाना हुआ था और वो मेरा पहला दादी जी के साथ ट्रैवल था। तो वो तो एक अलग अनुभव था ही। वहाँ पर सिल्वर जुबली के प्रोग्राम के समय उन्होंने 25 कुमारियों का समर्पण समारोह भी रखा था। तो वो समर्पण समारोह की तैयारी चल रही थी और मैं दादी जी के पास थी, और उस समय ओम प्रकाश भाई जी ने प्रवेश किया और भाई जी ने मेरी तरफ देखते हुए दादी को कहा कि दादी, ये सविता भी तो इंदौर जोन से गई हैं, तो इस इनका भी समर्पण कर देते हैं। तो मैं थोड़ा चुप रही क्योंकि मुझे पता था कि हॉस्पिटल में समर्पण का नियम नहीं है। तो फिर ओम प्रकाश भाई जी ने फिर दोबारा दादी से कहा कि दादी, अगर आपकी अनुमति है तो सविता को भी समर्पण में बिठा देते हैं।
तो फिर दादी ने मेरी तरफ देखा, दादी जैसे मुझे पढ़ रही थी कि मैं समर्पण होना चाहती हूँ कि नहीं, तो मैं तो बिल्कुल चुप थी। तो दादी ने कहा कि आप भी बैठो समर्पण समारोह में। तो मेरे को थोड़ा सा आश्चर्य हुआ क्योंकि मुझे लगा कि दादी बोल रही हैं। तो मैंने आगे से दादी से पूछा कि दादी मैं हॉस्पिटल में हूँ तो क्या मैं समर्पित हो सकती हूँ? तो दादी ने कहा क्यों नहीं, दादी बोल रही है ना आपको। तो बस फिर जैसे ही दादी ने बोला तो इतना खुशी मुझे हुई, क्योंकि मैं तो वास्तव में चाहती ही थी, पर क्योंकि हॉस्पिटल के नियम ऐसे थे उस समय, दादी ने कहा तो मतलब मेरा समर्पण का निश्चित हो गया। और फिर उसके बाद मेरी छोटी बहन शकुंतला बहन जो इंदौर हॉस्टल में अपनी सेवाएं दे रही थी उस समय, उनका भी समर्पण नहीं हुआ था, तो उनको भी समर्पण में बिठाया गया। और मेरे माता-पिता एक्चुअली उस समय उनकी पूर्ण अनुमति नहीं थी हमारे लिए भी, लेकिन अचानक उनको ये सूचना दी गई कि दोनों बहनों को का समर्पण समारोह हो रहा है, तो हमारे माता-पिता भी आ गए। वो उस समय कोटा में रहते थे और जो बहुत धूमधाम से वो कार्यक्रम हुआ जिसमें हमारे सभी वरिष्ठ भाई बहनें शामिल थे, दादियों सहित, जैसे सभी की दुआएं मिली। तो ये मैंने देखा कि दादी की विशेषता थी कि वो हर एक आत्मा को परख लेती थी। तो जैसे दादी जी ने भी मेरे उन शुभ संकल्पों को पढ़ लिया और और मैं कहूँगी कि जैसे बाबा ने उनके द्वारा मेरा ये संकल्प पूरा किया। और फिर मेरे समर्पण होने के बाद ही फिर अस्पताल में ये समर्पण का सिस्टम शुरू हुआ और फिर और भी कई भाई बहनों ने हिम्मत रखी और वो समर्पित हुए और समर्पित रूप से आज भी कितने ही भाई बहनें वहाँ अपनी सेवाएं दे रहे हैं। ज्ञान सरोवर जब बना तो ज्ञान सरोवर वो प्रोजेक्ट बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था और वो इस तरह का था कि जैसे पूरा जंगल ही था वो एरिया, और वो जंगल में जैसे मंगल है जो वो ज्ञान सरोवर परिसर है। तो उसमें शुरू शुरू में कंस्ट्रक्शन के समय कई बाधाएं आई। जब उसका पूरा प्लान बना, एक तो नक्शा पास होने में बहुत मुश्किल हुई। तो उस समय राजस्थान के राज्यपाल चन्ना रेड्डी थे। चन्ना रेड्डी जी को जब यहाँ अपने हेडक्वार्टर्स में कार्यक्रम के लिए आमंत्रित किया गया और उन्होंने जो सेवाएं देखी और दादी जी के व्यक्तित्व से वो खास प्रभावित हुए।
और उस उसी से प्रभावित होकर के कि दादी जी कैसे इतने सब लोगों को अपने समान बना करके इस कार्य को आगे बढ़ा रहे हैं। तो उन्होंने बाबा का जो सात दिन का राजयोग मेडिटेशन कोर्स है वो भी किया। और उसी दौरान कुछ गवर्नमेंट में प्रॉब्लम्स आई तो राजस्थान में गवर्नर रूल आ गया। और जैसे ही गवर्नर रूल आया तो उन्होंने, क्योंकि वो ईश्वरीय विश्वविद्यालय के प्रोजेक्ट्स के बारे में उनको जानकारी थी और उन्हें ये भी पता था कि इसमें थोड़ी मुश्किलें आ रही हैं, तो उन्होंने दादी जी को ऑफ़र किया कि आपका जो भी कार्य है मैं अभी कर देता हूँ, क्योंकि अभी मेरे पास वो पावर है। तो ये दादी के व्यक्तित्व की विशेषता थी और उन्होंने पूरा जैसे वो प्रोजेक्ट साइन कर दिया, उसको पास कर दिया। ना सिर्फ वो पास किया लेकिन उस ज्ञान सरोवर तक का जो रोड है वो भी उन्होंने गवर्नमेंट की तरफ से उस समय बना करके दिया। तो उसमें थोड़ा फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी। तो यहाँ पर दादी ने क्लास में अनाउंस किया सभी ब्राह्मणों के लिए कि सभी सेंटर्स अपने यहाँ भंडारी रखेंगे और वो भंडारी ज्ञान सरोवर के नाम से होगी और उसमें हर ब्राह्मण एक रुपया रोज़ डालेगा। उस समय छः लाख बाबा के रेगुलर बच्चे थे। तो हम समझ सकते हैं अगर छः लाख भाई बहनें रोज़ एक रुपया डालेंगे तो हर दिन छः लाख रुपया एकत्रित हो जाएगा। और हमको पता है एक रुपया तो नहीं डालते हैं, सबको पता है। तो जो भी जितना कर सकता है वो उतनी सेवा बाबा के यज्ञ में सहयोग करते हैं। तो इस तरह से करीब डेढ़ साल के अंदर, डेढ़ से दो साल के अंदर अंदर वो ज्ञान सरोवर का इतना भव्य कॉम्प्लेक्स बन करके तैयार हो गया। तो जैसे बाबा नहीं कहता है फुरी फुरी से तालाब भर जाता है, तो दादी जी ने जैसे कि गरीबों का जो भी बाबा के आ, बाबा गरीब निवास है, तो जो भी बाबा के ऐसे बच्चे हैं जो बहुत अधिक धन का सहयोग नहीं कर सकते लेकिन थोड़ा थोड़ा भी जो भी सहयोग कर सकता है, उन सब का इस तरह से दादी ने सफल करवाया। आ, मैं अपनी सेवाओं को जब याद करती हूँ, जब मैं वहाँ पांडव भवन में थी और हॉस्पिटल में सेवाएं देती थी, तो कैसे दादी जी सबका उमंग उत्साह बढ़ाते थे। तो रक्षाबंधन के समय पर हम सभी माउंट आबू में अलग-अलग स्थानों पर, जैसे स्कूल्स में, बैंक्स में, हॉस्पिटल में, होटल्स में, या मंदिरों में, आश्रम में, क्योंकि माउंट में बहुत संन्यासी रहते हैं, तो ऐसे अलग-अलग स्थानों पर ग्रुप्स ग्रुप्स में राखी बांधने के लिए जाते थे। तो एक बार <clears throat> एक बार मेरे, मुझे बैंक में, सभी बैंक्स में, माउंट में जितने भी बैंक्स हैं वो सभी बैंक में राखी बांधने के लिए जाना था हमारे ग्रुप के साथ। तो मैंने थोड़ा सा उसको क्रिएटिव किया उस समय कि जब हम बैंक के स्टाफ को पूरा राखी का महत्व बताते थे और फिर उसके बाद मैंने उनको कहा कि आप जो भी समझते हैं कि हमारी कमज़ोरी है, हमें हमें आपसे और कुछ नहीं लेना है, लेकिन जो आपकी कमज़ोरी है या कोई व्यसन है आपके जीवन में, तो आज के दिन आप हमें एक स्लिप में वो संकल्प लिख करके वो हमें देंगे। मन ही मन करे ऐसे नहीं, उस उनसे हमने एक स्लिप में लिखवा लिया और सभी ने बहुत प्यार से लिख के भी दिया और वो सारे स्लिप्स हमने इकट्ठे कर लिए, तो काफ़ी हो गया वो। मैं आई जब मैं उस समय दादी जी के पास रोज़ रात को सेवा के लिए जाती थी, तो दादी कई बार मेरे से आगे से ही होकर पूछते थे कि आज सारा दिन क्या सेवा की है, जैसे दादी मेरा चार्ट लेते थे। तो जब उस दिन दादी ने मेरे से पूछा तो मैंने दादी को ये सारा समाचार सुनाया कि दादी आज हम बैंक में राखी बांधने गए थे और आज हमने ऐसे ऐसे किया और सभी ने ऐसे लिख के दिया, और मैंने सारी वो चिटकियाँ भी दिखाई दादी को कि दादी देखो, और सभी ने बहुत अच्छे अच्छे संकल्प लिख के दिए हुए थे। तो दादी भी बहुत खुश हुई ये देख करके कि अच्छा बैंक वालों ने ऐसे ऐसे किया, मतलब इस तरह से वो सेवा हुई उनकी। फिर दूसरे दिन जब दादी मुरली सुना रहे थे ओम शांति भवन में, तो दादी ने कोई बात आई मुरली में राखी के ऊपर, तो दादी ने पूरे भरी क्लास में आ, मेरा नाम लेकर के, दादी वैसे मुझे डॉक्टर बुलाते थे, डॉक्टर ऐसे गई थी, और पूरा समाचार दादी ने सुनाया जो मैंने रात को दादी को सुनाया। तो मुझे इतना आश्चर्य हुआ क्योंकि हमारे लिए तो बहुत साधारण सी बात थी, लेकिन फिर भी दादी ने पूरी क्लास में सुना करके वो जैसे हमारा इतना उमंग बढ़ा दिया कि हमने वो छोटी सी सेवा की और दादी ने उसको कितना मतलब हमारे लिए जैसे कि वो एक उत्साह का कारण बना, इतनी खुशी मिली दादी जब दादी ने जब इस तरह उस बात को कहा। और कभी भी ऐसे होता था जब पांडव भवन में वीआईपीज़ आते थे विज़िट करने के लिए और मैं उनको समझाती थी, और फिर दादी जी को जब उनसे मिलवाया जाता था तो दादी सभी से बहुत प्यार से मिलते थे। ऐसे ही ज्ञान सरोवर के समय ही दादी जी ने एक बार एक स्लोगन दिया था, ईच वन टीच वन, कि हर एक जो है वो एक भाई बहन एक भाई बहन को अपने समान बनाए।
जैसे मैंने बताया छः लाख भाई बहनें थे उस समय, तो अगर ऐसे एक एक को तैयार करेगा तो पूरे साल भर में छः लाख भाई बहनें तो वैसे ही तैयार हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे। तो मैंने जब सुना कि दादी जी ने सभी को ये संकल्प दिया है तो मैंने भी सोचा अपने मन में, हालांकि मैं हॉस्पिटल में सेवा कर रही थी, लेकिन मैंने भी सोचा कि दादी ने कहा है तो मुझे भी करना है किसी को। तो वहाँ हॉस्पिटल में अपने आसपास आर्मी कैंपस हैं, वहाँ एयरफोर्स भी है, सीआरपीएफ भी है, और वहाँ के भाई बहनें जो हैं, माना खासकर ऑफिसर्स जो हैं वो कई बार विज़िट करते हैं वहाँ पर। तो मुझे उस समय ये अवसर मिला। मैंने ये देखा जब हम कोई ऐसा संकल्प करते हैं तो बाबा भी, जैसे हम एक हिम्मत रखते हैं तो बाबा भी हमें मदद करते हैं। तो उस समय कुछ फैमिलीज़ आई एयरफोर्स की और उन्होंने कोर्स किया, तीन चार फैमिली थी, और उसमें से दो तो बिल्कुल एकदम निश्चय बुद्धि हो गए, बाबा की मुरली सुनने लग गए वो। और फिर मैंने उनको दादी जी से भी मिलवाया। तो उस समय ऐसा था जब माउंट से लोकल से कोई भी आकर के क्लास नहीं करते थे, यानी कोई भी बाबा के बच्चे नहीं थे। तो ये जैसे एक बड़ी बात थी। और दादी जी भी उसी उस से मिली उनसे, जो भी माउंट आबू की फैमिलीज़ थी वो आज तक भी, भले वो यहाँ से फिर वो ट्रांसफ़र होकर के दूसरी जगह भी चले गए, क्योंकि उनकी तो टेम्परेरी पोस्टिंग होती है वहाँ पर, दो तीन महीने तीन साल के लिए ही होती है। आ, लेकिन बाद में भी वो फिर बाबा के बच्चे बन बने रहे और बाबा मिलन में भी आते रहे, समय प्रति समय जो भी अपने कार्यक्रमों में वो आ सकते थे वो उसमें आते रहे। तो ये दादी जी की जो प्रेरणा, माना मैं कहूँगी कि दादी जी का जो प्रशासन था और उनका जो सेवा को वृद्धि करने की उनकी जो योजना थी वो इस प्रकार की थी कि सहज ही बाबा की सेवाओं में तीव्र गति से वृद्धि हुई। हम देखते हैं बाबा के अव्यक्त होने के बाद दादी ने कितना तीव्र गति से विद्यालय की सेवाओं को देश विदेश तक पहुंचाया। और दादी के अव्यक्त होने से पहले पहले करीब 120 देशों में बाबा के सेवा केंद्र खुल चुके थे। दादी की जो पालना देने का तरीका था वो बिल्कुल एक जैसे हम परिवार में रहते हैं ऐसा हमें महसूसता आती थी। तो कोई भी भाई बहनें जब ग्रुप्स में आते थे, चाहे वो भट्टी करने आते थे या मीटिंग्स होती थी, आ, या हम कहेंगे कि दूसरे भी कोई कार्यक्रम जो भी होते थे उनमें भाई बहनें आते थे, टीचर्स जैसे आते थे, तो दादी हमेशा उनका एक आउटिंग का प्रोग्राम बनाएंगे। यानी पीस पार्क जो माउंट आबू में अपना आठ एकड़ में बना हुआ बहुत सुंदर पार्क है, उस पार्क में वो ले जाते थे और दादी बहुत उमंग से क्लास में कहेंगे कि देखो आज पीस पार्क में सबके लिए पिकनिक रखी है। और जो खाने का मीनू होगा वो भी सुनाते थे कि आज आपको पकौड़ा मिलने वाला है, गुलाब जामुन या रसगुल्ला या यखनी पुलाव है, जो भी होता था मतलब वो सुनाते थे। तो जैसे सुबह से ही जैसे सब में वो खुशी की लहर दौड़ गई, इस ऐसा ऐसा फील होता था। और फिर दादी आएंगे साथ में और गेम्स होते थे वहाँ पर, योग भी होता था, यानी आधे घंटे तक एकदम पिन ड्रॉप साइलेंस में योग चलता था। और फिर उसके बाद दादी सबको अलग अलग प्रकार के गेम्स, जिसको जो पसंद है वो गेम्स खेलते थे। दादी खुद भी खेलते थे। दादी को हमने बैडमिंटन खेलते हुए देखा, दादी क्रिकेट भी खेलते थे भाइयों के साथ में, सब भाई बहनें जो होते थे। तो मतलब दादी स्वयं भी उसमें शामिल होकर के जैसे सभी का वो उमंग उत्साह इतना बढ़ जाता था। तो उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बहुत लवफुल एडमिनिस्ट्रेशन था। इतना प्यार पालना दादी जब सबको देते थे तो सभी का प्यार भी दादी को उतना ही मिलता था। मैंने कभी भी उनको गुस्सा करते हुए नहीं देखा। एक प्रशासक जो होता है उसके सामने कई बातें आती हैं और उनका अधिकार भी होता है कि अगर कोई गलती कर रहा है तो वो उसे थोड़ा सख्त शब्दों में कह भी सकते हैं, लेकिन हमने कभी भी दादी को वो पावर यूज़ करते हुए नहीं देखा। दादी जब भी समझाएंगी बहुत स्नेह से, ऐसे नहीं कि वो उनको मार्गदर्शन नहीं देंगी, उनको शिक्षा नहीं देंगी या उनको वो करेक्ट नहीं करेंगी, वो सब करती थी दादी, लेकिन बहुत जैसे प्यार से एक माँ कैसे अपने बच्चों को समझाती है इस तरह से वो समझाते थे और सब उसको स्वीकार भी करते थे। कई बार ऐसे भी होता था कि दो पार्टी हैं और उनमें आपस में डिस्प्यूट है और दादी के सामने आते हैं और दादी को निर्णय देना है, क्योंकि उस समय दादी ही समझो हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव हेड थी, तो जो भी डिसीजंस फाइनल होते थे वो दादी जी ही लेते थे। तो दादी दोनों को सुनती थी और फिर दोनों को ही समझाती थी, क्योंकि हमेशा ऐसा होता है गलती दोनों की होती है लेकिन हर पक्ष अपने को राइट समझ रहा होता है। वो अपने नज़रिए से अपने को राइट समझते हैं, दूसरा अपने नज़रिए से अपने को राइट समझते हैं और इसीलिए वो समस्या जो है उसका समाधान नहीं होता। तो फिर दादी दोनों को ही समझाती थी और उस अनुसार फिर उनको निर्णय देती थी, तो वो संतुष्ट होते थे।
और मैंने ये भी देखा कि दादी को उनकी कमियां भी अगर पता चलती थी, नोटिस में आती थी, तो दादी कभी भी उनके प्रति अपना व्यवहार नहीं बदलती थी, यानी उनको कभी अपने मन पर नहीं रखती थी। बात हुई और जैसे कि वहीं का वहीं फुल स्टॉप लग गया, और कभी दादी फिर उसका वर्णन भी नहीं करेगी किसी से। जैसे आपस में दादियां भी मिले और दादियां उनकी बात दादियों तक कहें नहीं, जैसे कि वहाँ का वहाँ ही वो ख़त्म। तो ये विशेषता मैं बहुत नोट करती थी जब भी मैं दादी के आसपास होती थी। तो क्योंकि हम भी संगठन में रहते थे, मधुबन में बड़ा संगठन, तो मैं देखती थी कई बार हम किसी में ऐसे सुनते हैं किसी के बारे में, या हम खुद देखते हैं, या वो हमारे व्यवहार में ऐसे आते हैं, तो उनके प्रति हमारी वृत्ति बदल जाती है, हम वैसे के वैसे नहीं रहते हैं, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत नेगेटिविटी आ जाती है, फिर थोड़ा हमें मेहनत करनी पड़ती है उसके ऊपर। लेकिन दादी जो थी वो मैं कहूँगी कि उतना उनकी इतने सालों की तपस्या थी, इतना उनकी प्योरिटी थी, वो पावर थी कि दादी के ऊपर किसी भी आत्मा का वो प्रभाव नहीं आता था। तो मैं भी मतलब सीखती थी इससे कि हमें ऐसा बनना है कि किसी के प्रति भी हमारे वाइब्रेशंस इस प्रकार के ना हों, हम उस आत्मा के पार्ट को समझें। जैसे दादी साक्षी होकर के पार्ट प्ले करती है, ऐसे हमें भी वो साक्षी होकर के पार्ट प्ले करना है। ये भी आ, मैंने महसूस किया कि दादी कैसे मतलब मधुबन निवासियों के साथ, यानी मधुबन निवासियों, क्योंकि बहुत सेवाएं होती थी उस समय, केवल पांडव भवन ही कैंपस होता था, पूरी सीज़न वहाँ चलती थी। तो जब सीज़न पूरी होती थी तो दादी जैसे उनको आ, मतलब ये अनुभव कराने के लिए, थोड़ा रिलैक्स मूड में लाने के लिए आ, उनको हमेशा आउटिंग पर ले जाते थे, या उनके ट्रिप, बाहर के ट्रिप बना देते थे कि मधुबन निवासी थोड़ा बाहर जाए, जाकर आएँ, रिफ़्रेश होकर के आएँ, घूम कर के आएँ। और जब बारिश का मौसम होता था तो दादी खुद बस में हमारे साथ आती थी, क्योंकि बारिश के दिनों में यहाँ बहुत झरने बहते हैं। तो दादी खुद जैसे रेन कोट पहन करके और हम सबको वो सब झरने दिखाते थे। मतलब इतना वो अच्छा लगता था क्योंकि दादियाँ होती थी साथ में, जैसे पूरा दैवी परिवार है, ईश्वरीय परिवार है, तो वो एक एक जो फीलिंग्स होती थी वो बिल्कुल अलग होती थी। और कई बार तो दादी यहाँ आबू रोड के पास निचलागढ़ एक गांव है, वहाँ पर एक नदी बहती है और वो नदी कई बार पहाड़ों में घूमती है, वो बहुत सुंदर लगती है बारिश के दिनों में, बहुत ही अद्भुत दृश्य होता है वो। वहाँ तक हम आ जाते थे और वहाँ सब बैठ करके भुट्टे सेक करके खाते थे और एक बहुत ही शानदार जैसे पिकनिक का कार्यक्रम होता था। तो दादी ये भी ध्यान रखती थी कि इतना अधिक सेवा का प्रोग्राम चला है तो इनको रिफ़्रेश भी मुझे करना है। तो हमने महसूस किया कि जो दादी जी की विशेषताएं थी, विशेष करके उनके उनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन था, उनका जो नेतृत्व था, वो इस प्रकार का था कि वो न सिर्फ पूरे विश्व की आत्माओं के प्रति जो उनकी भावना थी, लेकिन अपने जो समीप रहने वाली आत्माएं हैं उनके प्रति भी वो अपना जो है वो प्यार आ, या कहें कि वो अपनी पालना का पूरा अनुभव और अपना वो समय भी उनको देते थे। तो एक पर्सनल टच जो है वो दादी जी से सबको महसूस होता था, तो उनसे वो अपनापन आ, लगता था। तो वो आधी रात को भी किसी को कहेंगे कि तुम्हें ये काम करना है, तो कितना भी मुश्किल काम क्यों ना हो, कोई दादी जी को ना नहीं कहता था। माना वो सोच भी नहीं सकता था कि दादी जी को आ, मैं कोई कारण बताऊं, चाहे जो भी कारण हो सब एक तरफ करके दादी ने कहा है माना हमें करना ही है। इतना दादी के प्रति वो श्रद्धा सबके मन में रहती थी, दादी के प्रति प्यार रहता था।